हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी यहाँ पे देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे फूड्स के बारे में जो कि आपके digestion के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होते हैं। जी हाँ, ऐसे मार्केट में बहुत से फास्ट फूड या कह लीजिए ऐसे खाद्य पदार्थ होंगे जो कि आपके ओवरऑल पाचन तंत्र को अफेक्ट कर सकते हैं और उनको खाना कहीं ना कहीं आपके शरीर के लिए हानिकारक माना जाएगा। जी हाँ, उसी के चर्चा होगी कि ऐसे फूड्स में क्या-क्या हानिकारक तत्व पाए जाते हैं, एज वेल एज इनमें से कौन-कौन से ऐसे फूड हैं जो कि आप डेली लाइफ में खाते हो और आपको खाना छोड़ना पड़ेगा क्योंकि इससे शरीर पे बहुत ही ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ता है। तो पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस ना होने पाए। जी हाँ, अगर हम बात करते हैं कि सबसे पहला जो फ्राइड फूड्स हैं, जी हाँ, ऐसे जो फूड हैं जो डीप फ्राइड होते हैं, ऑयल में डीप फ्राइड होते हैं। तला भुना खाना देखिए सबको तो पसंद होता ही होता है, खासकर जो स्नैक्स वगैरह होते हैं ना, उसमें आपके तला भुना अगर आलू का पकौड़ा हुआ या फिर ऐसे जितने भी डीप फ्राइड ऑयल में फ्राइड सबस्टांस है ना, उसके खाने से क्या होता है, आपको खाने में तो वो स्वादिष्ट लगेंगे लेकिन वो हेल्दी नहीं होते, वो अनहेल्दी होते हैं, हमेशा पेट भरा रहने का एहसास कराते हैं और वो आपके ओवरऑल digestion के लिए बे-, बेनिफिशियल ना होके बहुत ज़्यादा हानिकारक होते हैं। फ्राइड फूड में देखिए होता क्या है, बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल किया जाता है तो ऑयली हो जाता है। अब बहुत ज़्यादा आप ऑयली खाते हो ना तो आपको डाइजेस्ट करने में मुश्किल हो जाती है, जिससे आपका DigestiveSystem से रिलेटेड समस्या हो जाती है कि बहुत ज़्यादा बेल्चिंग ब्लोटिंग वाली समस्या होती है, पेट फूलना वाली समस्या होती है। तो ये condition कब होती है, जब आप फ्राइड फूड खाते हो। जी हाँ, खासकर अगर आपके पाचन शक्ति को बढ़ाना है, पेट सही रखना है तो फ्राइड फूड कम से कम खाएं, कोशिश करें ज़्यादा न खाएं। ये हो गया फ्राइड फूड। फिर अगर हम अगला फूड की बात कर लें जो प्रोसेस्ड फूड होते हैं, जी हाँ, प्रोसेस्ड फूड में मेनली आपका जो कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा पाया जाता है, फैट पाया जाता है, शुगर पाया जाता है। तो ये जो फैट हुआ, एक्स्ट्रा शुगर हुआ, कार्बोहाइड्रेट हुआ, ये आपके शरीर के लिए उतना बेनिफिशियल नहीं होगा। अगर आप खा भी रहे हो तो उस लिमिट में खा सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा अगर आप खा रहे हो ना तो कहीं ना कहीं आपके पेट के लिए या पेट संबंधी जितनी भी समस्याएं होती हैं उसके लिए ये रीज़न हो सकता है जो प्रोसेस्ड फूड होता है। उसमें खासकर अगर बात करते हैं जो बेकरी वाले आइटम होते हैं, जी हाँ, बेकरी वाले आइटम में बहुत ज़्यादा आपका कह सकते हो शुगर है, फैट है, आपका, अ, ब्रेड हो गया या फिर ऐसे बहुत से पिज़्ज़ा वगैरह हो गए, ऐसे प्रोसेस जो भी फूड होते हैं ना, वो आपके बेल्टिंग, ब्लोचिंग, ये सारी चीज़ों की समस्या वहाँ पे हो सकती है। खाओगे तो पेट में बहुत ज़्यादा स्पाज्म की समस्या हो सकती है या फिर पेट से रिलेटेड जो कब्ज वाली समस्या, कॉन्स्टिपेशन, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है जब प्रोसेस्ड फूड आप खाते हो। तो ये भी चीज़ें आपको अवॉइड करनी है। फिर अगर बात करते हैं अगले फूड की, बहुत ज़्यादा जो स्पाइसी फूड होता है, जी हाँ, स्पाइसी फूड जो बहुत ज़्यादा होते हैं, अगर आप मोमोज वगैरह खा रहे हो तो उसमें स्पाइसी जो चटनी वगैरह होती है उस स्पाइसी फ़ूड को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि वहाँ खाने में तो आपको ठीक है स्वाद दे, लेकिन वो आपके कहीं ना कहीं ओवरऑल बॉडी को नुकसान पहुंचाता है। बॉडी के हर एक पार्ट, हर एक फ़ंक्शन को यहाँ पे अफेक्ट करने का काम करता है। और यहाँ पे खासकर रात को सोने से पहले स्पाइसी फ़ूड का सेवन कभी नहीं करना चाहिए, वो आपके पेट में ऐठन, मरोड़ और दर्द वगैरह यहाँ पे लाने का काम कर देता है। तो ये भी आपके पाचन शक्ति को अफेक्ट कर सकता है। अगर बात करते हैं कॉफ़ी, जी हाँ, बहुत ज़्यादा चाय पीना, बहुत ज़्यादा कॉफ़ी का सेवन करना, ये आपके लिए बहुत ही हानिकारक होता है। ये ओवरऑल आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को अफेक्ट करता है। कॉफ़ी में जो कैफीन पाया जाता है तो उससे क्या होता है कि आपको ब्रेन को तो थोड़ा सा एक्टिव रहेगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपके डाइजेशन के लिए वो चीज़ नहीं सही है। वही चीज़ आपके चाय पे भी लागू होती है, तो ये भी आपके डाइजेशन को अफेक्ट कर सकता है। अगर बात करते हैं आर्टिफिशियल स्वीटनर की, जी हाँ, आर्टिफिशियल स्वीटनर भी एक ऐसा फ़ूड है, एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि आपके पाचन शक्ति को अफेक्ट कर सकता है। जी हाँ, अगर हम बात करते हैं जो भी कंटेंट जिसमें शुगर, आर्टिफिशियल जितने भी शुगर पाए जाते हैं वो आपके लिए बहुत ही हानिकारक होंगे, क्योंकि वो शुगर आपके डेली जो शुगर की नीड होती है वो आप और खाद्य पदार्थ से पा सकते हो, नेचुरल चीज़ों से पा सकते हो, लेकिन अगर आप एक्स्ट्रा शुगर लोगे ना, extra sugar, extra calorie, extra fat वगैरह होगा, ओवरऑल आपके डायबिटीज की समस्या भी हो सकती है, या फिर आपके बॉडी से रिलेटेड बहुत ही ऐसे प्रॉब्लम है जो कि एक्स्ट्रा आर्टिफिशियल शुगर खाने से बच सकते है ना। तो आर्टिफिशियल शुगर एक ऐसा फूड हुआ। फिर कॉफी, चाय का सेवन नहीं करना चाहिए, ये भी डाइजेशन को अफेक्ट करता है। बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड खाओगे तो वो भी आपके पेट के लिए सही नहीं होगा। फिर अगर प्रोसेस फूड की बात कर ले, बेकरी आइटम की बात कर ले, वो भी कहीं ना कहीं आपके पाचन शक्ति को प्रभावित करता है। एज वेल एज अगर जो फ्राइड, डीप फ्राइड है, बहुत ज़्यादा पकौड़ा है, समोसा है, या फिर ऐसे बहुत से फास्ट फूड वाले आइटम है जो कि आप डेली लाइफ में कंज्यूम करते हो, वो कहीं ना कहीं आपके शरीर के लिए हानिकारक होगा, पाचन शक्ति को अफेक्ट करेगा। सो, इस वीडियो में हमने बताया ऐसे कौन-कौन से फूड हैं जो कि आपके पाचन तंत्र को नुकसान पहुंचाते हैं, डाइजेशन को गड़बड़ करते हैं। उम्मीद होगी इसकी जानकारी आपको समझ में आई होगी। ये सारे फूड आप अवॉइड करें क्योंकि आपका शरीर है, हेल्दी शरीर के लिए सही भोजन और जो सही खाद्य पदार्थ है उसका ही उपयोग हमें करना चाहिए। उम्मीद होगी इसकी जानकारी समझ में आई होगी। इसी तरीके से हेल्थ से रिलेटेड जितने भी टॉपिक की जानकारी चाहिए वो हमारे चैनल पे उसकी जानकारी मिल जाएगी। प्लेलिस्ट वगैरह विजिट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो औरों तक जरूर Share करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, all the very best.